तो हम आपको बता रहे थे शास्त्रीय संगीत, जिसे रागदारी संगीत भी कहा जाता है, इसके कुछ मुख्य नियमों के विषय में। हमने बात की रागदारी संगीत में आरोह और अवरोह की। आरोह यानी स्वरों के क्रम के अनुसार स्वरों का चढ़ना, नीचे से ऊपर की तरफ गाना या बजाना, और अवरोह मतलब ऊपर से नीचे की तरफ आना, लेकिन क्रम के अनुसार। कुछ कुछ रागों में ये जो वर्ण है यानी ये जो पैटर्न है ये थोड़ा सा चेंज भी होता है, जहाँ पर कि हम कहें कि स्थायी वर्ण और संचारी वर्ण का भी प्रयोग किया जाता है आरोही और अवरोही के अतिरिक्त। देखिए, आरोह और अवरोह की आवश्यकता क्या है, ये विद्यार्थियों के मन में बात आएगी कि हमें तो राग सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, आरोह और अवरोह की आवश्यकता क्या है। आरोह और अवरोह से क्या राग बनेगा, या आरोह और अवरोह से हम राग को गा सकते हैं? मेरा मत या मेरा मानना ये है, जिससे कि अधिकतर लोग सहमत हैं, कि आरोह और अवरोह आपको ये बताता है कि राग में कौन-कौन से स्वर प्रयोग होते हैं। यदि आपको यही नहीं पता कि राग में कौन-कौन से स्वर प्रयोग होंगे तो आप राग को का विस्तार कैसे करेंगे, राग को कैसे गाएंगे, राग की कॉम्पोजिशंस जो है उसको कैसे गाएंगे। तो आपको आरोह और अवरोह जानना ज़रूरी है कि जब हम नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो स्वर किस प्रकार से होंगे, कौन-कौन से स्वर लगेंगे और उन स्वरों की ही संख्या से जो है जाति निर्धारित होगी। यदि किसी राग में म और नी जो है वो वर्जित है तो हमें आरोह से ही तो पता चलेगा कि उसमें वर्जित है, और अवरोह संपूर्ण है तो हमें समझ में आया कि अवरोह में सारे स्वर आते हैं, तो अवरोह से ही पता चलेगा कि राग में अवरोह में किस प्रकार के स्वर लिए जाते हैं। कभी-कभी ऐसे राग भी होते हैं जिनमें हम कहें कि राग गाते समय हम आरोह ऐसे लेंगे और अवरोह में किसी ऐसे स्वर का प्रयोग इस प्रकार से उसके कोमल रूप में उसको प्रयोग किया जाए तो राग जो है वो अमुक राग सामने आता है। जैसे हम अल्हैया बिलावल की बात करते हैं तो अल्हैया बिलावल बिलावल से अलग होता है क्योंकि अवरोह में उसमें दोनों शुद्ध धैवत के बीच में कोमल निषाद का प्रयोग होता है। ये उसको अल्हैया बिलावल का अलग अपना एक स्वरूप प्रदान करता है।
इतना मात्र कहने से जो है वो राग अलग हो गया, या गाने से या बजाने से राग अलग हो गया। लेकिन जब हम राग अलग होने की बात करते हैं तो राग के आरोह और अवरोह से ही तो हमें समझ में आएगा कि राग में अवरोह में कोमल निषाद का प्रयोग इस प्रकार करने से ये राग बदल गया। तो राग में आरोह और अवरोह का जानना ज़रूरी है। मैं ये कहूँ कि किसी भी चीज़ को, एक पेंटिंग हम बना रहे हैं तो पेंटिंग बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत है, या हम कहीं पर कोई आ, किसी फैक्ट्री में कोई कपड़ा बन रहा है तो उस कपड़े को बनने की जो प्रोसेस है उसमें one two three four five six जो भी स्टेप्स हैं वो स्टेप्स अनिवार्य हैं। यदि वो स्टेप्स नहीं होंगे तो वो कपड़ा बन नहीं पाएगा। ऐसे ही राग में यदि स्टेप्स नहीं हैं, यदि हमारे आरोह और अवरोह नहीं हैं, जो बेसिक चीज़ है, जो बेसिक जिसे मैं कहूँ कि एक ठोस जो उसका एक एक स्वरूप है, एक सांचा है जिस पर कि पूरा राग जो है वो खड़ा है, वो यदि नहीं है तो राग तो समझ में ही नहीं आएगा, राग होगा ही नहीं। इसीलिए आरोह और अवरोह जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, मुख्य रूप से कहा जाए। इसके बाद आती है राग की पकड़, यानी आरोह और अवरोह करते समय या उस राग को गाते समय एक ऐसा स्वर समुदाय है जिसको कि जैसे ही हम उसका प्रयोग करते हैं तो अगला व्यक्ति उसको पहचान लेता है। अधिकतर आरोह और अवरोह से ही पहचान लेता है, उसमें ही वो मुख्य भाग आ जाता है। और यदि वो आरोह अवरोह में नहीं भी है, किसी किसी राग में नहीं है, तो उसको ऐड कर दिया जाता है या उसको साथ में गाना अनिवार्य है। जैसे कि हम राग जय जयवंती की बात करते हैं तो हमने राग जय जयवंती को के आरोह अवरोह के बाद नि सा ध नि रे रे गा रे सा, तो हम सा रे ग रे सा इसको हम गाते हैं नि सा ध नि रे, तो ये गाते एकदम समझ में आते कि ये तो जय जयवंती है। तो हर राग की अपनी एक ख़ास पहचान होती है। जैसे कि हम लोगों का चेहरा है वो हमारी ख़ास पहचान है, इसीलिए हम कहीं फॉर्म भरते हैं हमें कहा जाता है कि अपना जो है एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो लगा दीजिए। तो ये पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो फ़ोटो की ज़रूरत क्या है? शायद ये कोई नहीं कहता कि आप अपने हाथ की फ़ोटो लगा दीजिए या अपने जो है आप अपने गले की फ़ोटो लगा दीजिए।
या आप अपने चेहरे के अलावा जो है अपने शरीर की फोटो लगा दीजिए, उससे तो आपकी पहचान नहीं है। आपकी पहचान होने के लिए आपका चेहरा अनिवार्य है, जो आपकी पकड़ है, जो आपकी पहचान है, जो आपकी आइडेंटिटी है, जो आपको आइडेंटिटी प्रदान करता है। संपूर्ण शरीर बहुत ज़रूरी है, लेकिन पहचान के लिए चेहरा ज़रूरी है। इसीलिए हम चेहरे से अलग-अलग व्यक्ति को पहचान पाते हैं। राग में, प्रत्येक राग में एक ऐसा स्वर समुदाय होता है जिसको गाते या बजाते समय हम एकदम उसको सुनते ही कह सकते हैं कि ये राग सो एंड सो है, ये ये राग जय जयवंती है या राग देश है या राग बिहाग है। तो वो राग की पकड़ कही जाती है। राग का आरोह अवरोह और राग की पकड़ बहुत ज़रूरी है। मैं राग के आरोह अवरोह की बात करती हूँ तो अक्सर ये भी कहती हूँ, मेरे बहुत से व्याख्यानों में आपने सुना होगा कि आरोह अवरोह is just like a skeleton. आरोह अवरोह मात्र एक हड्डियों का ढांचा है, पूरा राग नहीं है। तो आप यहाँ पर कहीं पे कंफ्यूज हो सकते हैं कि मैं एक तरफ कह रही हूँ कि आरोह अवरोह से राग है, एक तरफ कह रही हूँ कि ये राग नहीं है। बिल्कुल इस बात को स्पष्टीकरण में इस प्रकार से देती हूँ कि आरोह अवरोह से हमें ये तो पता चलता है कि राग में कौन-कौन से स्वर प्रयोग हो रहे हैं, किस प्रकार से प्रयोग हो रहे हैं, क्या उसकी क्रमबद्धता है और कौन सा स्वर प्रयोग नहीं हो रहा है, किस स्वर का क्या स्वरूप है, ये सब हमें पता चलता है। लेकिन जब हम उसको गाते बजाते हैं तो उसकी एक विशिष्ट एक अपनी चाल होती है, अपनी चलन उसका होता है, उससे हम पहचानते हैं कि ये राग अमुक राग है और उसी से हम उसको उस राग से किसी अन्य राग से उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, भिन्न हम उसको बता सकते हैं। ये बेहद ज़रूरी है। जैसे कि राग भैरव है, राग भैरव के जो स्वर हैं जिसमें ऋषभ और धैवत कोमल है, सारे स्वर हैं, संपूर्ण जाति का राग है। इसको हम गाते हैं तो हम कहते हैं राग भैरव है। बिल्कुल वही स्वर श्रृंखला जो है वो दूसरे एक राग में मिलती है, वो है राग कलिंगड़ा। और कलिंगड़ा राग में भी हूबहू वही स्वर हैं। तो डिफरेंस कैसे होगा? डिफरेंस होगा उसको गा बजाकर, उसके चलन को दिखाकर, उसमें कोई ऐसी बात होगी जो उसको राग कलिंगड़ा से भैरव को अलग करती होगी। यानी किस स्वर पर कितना ठहराव है, किस स्वर का प्रयोग करना है, किस सप्तक में, कि मध्य सप्तक या तार सप्तक या मंद्र सप्तक में कौन से स्वर को कितनी इंपॉर्टेंस देनी है, कितना न्यास है, किस स्वर का किसी विशिष्ट स्वर समुदाय, स्वर गुच्छ के रूप में प्रयोग होना है, ये सब जो है वो अलग-अलग जो अंतर जो है रागों के बीच में करते हैं और इसे ही हम कहते हैं राग का चलन। चलन बेहद ज़रूरी है, यानी राग की एक चाल है। जब वो राग गाया बजाया जाता है उसकी अपनी एक एक तरीका होता है उसके विस्तार का, उसको एक्सप्लोर करने का, उसको उसकी बढ़त का, उसकी उसको उसकी प्रोग्रेस का एक तरीका होता है। मैं इसको एक ऐसे उदाहरण के साथ देना पसंद करूंगी जैसे कि दो आइडेंटिकल ट्विंस हैं, यानी जुड़वे हैं, और उनका उनको देखकर कोई भी अंतर नज़र नहीं आता। जैसे कि हम लोग अक्सर हिंदी फिल्मों में देखते हैं कि एक हीरो ने दो रोल किए, डबल रोल किया होता है, किसी हीरोइन ने डबल रोल किया होता है, तो बिल्कुल वही हूबहू चेहरा होता है। ऐसे ही बिल्कुल आइडेंटिकल कोई ट्विंस हैं, उनको देखकर कोई अंतर हमें नज़र नहीं आ रहा, लेकिन जब हम उनसे बातचीत करते हैं, जब हम उनके करीब होते हैं, जब हम उनको और अधिक नज़दीकी से जानने की कोशिश करते हैं, कुछ समय उनके साथ व्यतीत करते हैं, तो हम दोनों में अंतर जो है वो बहुत आसानी से जान लेते हैं। हो सकता है कि उनके दोनों के व्यवहार अलग हों, हो सकता है दोनों की कुछ विशिष्ट आदतें हों, हो सकता है कि दोनों के बोलने का तरीका अलग हो, हो सकता है दोनों की रुचियां अलग हो, तो अपना अपना टेस्ट होता है। तो इससे जो है दोनों में अंतर जो है वो किया जा सकता है, पहचाना जा सकता है। ऐसे ही एक विशिष्ट स्वर समुदाय जो है उस आरोह अवरोह से, या कहूँ कि विशिष्ट आरोह और अवरोह से एक राग है, उसी आरोह अवरोह से कोई दूसरा भी राग है, दोनों में अंतर कैसे किया जाए, तो उनके चलन से दोनों में अंतर होगा। यानी जब हम उसका विस्तार करेंगे तो उनमें अंतर नजर आएगा। उदाहरण भैरव और कलिंगड़ा का, तो देखो रागों में समानताएं भी है, रागों में विभिन्नताएं भी हैं, सिमिलैरिटीज और दोनों में डिफरेंस। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है रागों के लिए। तो हम जब राग की बात करते हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा मुख्य जो है एक एक स्टेप है जो जानना बहुत ज़रूरी है। तो आरोह अवरोह से तो हम कहते हैं कि हमें राग में प्रयोग होने वाले स्वर और वो किस क्रम से हैं इसका हमें पता चलता है, लेकिन हम जब उसको गाते हैं बजाते हैं तो वो ज़्यादा अच्छे से हमें समझ में आता है और वो उसकी चाल है, उसकी चलन है। तो ये एक और नियम है रागदारी संगीत के अंतर्गत, यानी शास्त्रीय संगीत के अंतर्गत, जो विद्यार्थियों को जो है बहुत ज़रूरी है जानना। अब रागदारी संगीत में आरोह अवरोह हो गया, पकड़ हो गई, हमें पता चल गया कि कौन से स्वर प्रयोग हो रहे हैं, उनकी उनमें से कौन सा एक स्वरों का गुच्छा है जो गाते हुए हम राग को पहचान सकते हैं। राग की जाति हमें पता चल गई। राग के को जब हम गाते बजाते हैं तो स्वाभाविक है कि जब राग का विस्तार कर रहे हैं उसको हम चलन कहते हैं। तो जब हम गा रहे हैं, जब हम उसका उसका चलन या उसका विस्तार कर रहे हैं तो हमें एक विशिष्ट प्रकार की अनुभूति होती है, हमें एक फील आता है, क्योंकि वो जो अभिव्यक्ति है वो एक तरह का माहौल पैदा करती है और वो एक तरह का भाव पैदा करती है, इमोशन पैदा करती है, जो हमारे हम उसको सुनते हैं और हमारे कहीं ना कहीं हृदय को वो छूती है और उसके बाद वो चली जाती है। तो वो जो एक भाव हमारे हृदय को स्पर्श करता है वो भाव हम भूलते नहीं, और वो भाव हम कहते हैं कि वो एक विशिष्ट प्रकार का भाव है जो राग के नेचर को, राग की प्रकृति को बताता है। ये तो हम बहुत आसानी से पहचान लेते हैं कि कि हमने कोई एक गीत सुना तो हम कह सकते हैं कि ये गीत जो है ये बहुत डिप्रेसिंग है, ये गीत बहुत खुशी का है, इस गीत को सुन के ऐसा लगता है कि हम बहुत खुशी से झूमें। इस गीत को सुनने के बाद लगता है बिल्कुल हम अपने देश के लिए क्या कर बैठे, हम अपने देश के लिए कैसे अपने झंडे के तले हम खड़े हैं, और वो देशभक्ति की भावना जो है वो उससे हम ओतप्रोत होते हैं। इस अमुक स्वरों के समुदाय को या राग को सुनने के बाद या उस स्वर के चलन को सुनने के बाद हमें लगता है हम बिल्कुल गंभीर रूप से ध्यानमग्न बैठ जाएं, बहुत गंभीरता उसमें दिखती है। यानी हर्ष, शोक, जोश, खुशी, वीरता, वात्सल्य, करुणा, गंभीरता, शांत, अलग-अलग तरह के भाव जो हैं वो प्रकट होते हैं अलग-अलग तरह के स्वरों के प्रयोग के चलन से, जिसे कि हम राग कह चुके हैं। तो वो राग की प्रकृति बनाता है, यानी राग के नेचर को आपके सामने लाता है कि राग की प्रकृति क्या है, राग का नेचर क्या है। अक्सर आप जब पढ़ते हैं पुस्तकों में या आप सुनते हैं तो कहते हैं ये राग बहुत करुण प्रकृति का है, ये राग का भाव बहुत करुण है। या हम कहते हैं कि हमने राग भैरव सुना या हमने गाया और हमें लगा कि हम शांत आंख बंद करके जो है हम समाधि में बैठ जाएं या मेडिटेशन करें, या हमें लगता है बहुत अच्छा लग रहा है हमें।
तो ये जो अच्छा लगना, ये जो समाधि में बैठना या गंभीरता का भाव है, ये भी तो एक विशिष्ट प्रकार के रस की अनुभूति करता है और विशिष्ट प्रकार के भाव की अनुभूति करता है, जो हमने फील किया, महसूस किया, और वो जो महसूस किया वह बाहर आता है, वो राग की प्रकृति को बनाता है। और राग की प्रकृति बनाने के लिए राग के में प्रयोग होने वाले स्वरों का चलन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसी तरह से राग की प्रकृति जो है वो निर्धारित होती, राग का नेचर। अब बात आती है राग के गायन की। जब राग को गाया बजाया जाता है तो राग का एक विशिष्ट समय होता है गाने का, यानी उस राग को उस समय गाया जाता है। जैसे कि प्रातः काल को गाए जाने वाले राग अलग हैं, मध्याह्न दोपहर को गाए जाने वाले राग अलग हैं, शाम को गाए जाने वाले राग अलग हैं, रात्रि में गाए जाने वाले राग अलग हैं। और कुछ राग ऐसे हैं जो कि प्रातः काल रात्रि ख़त्म होकर सवेरा शुरू हो रहा है, उसके जो जो मिलने का समय है, जहाँ पे एक ख़त्म हो रहा है एक आरंभ हो रहा है, उस पॉइंट पर जो समय है, यानी कि संधि प्रकाश के समय, जहाँ संधि और प्रकाश दोनों मिल रहे हैं, तो उस समय जो है आ, कुछ रागों को गाया बजाया जाता है, कुछ रागों को शाम को गोधूली वेला में, यानी वो भी संधि प्रकाश का समय है, वहाँ पर भी दिन ख़त्म होता है और रात्रि आरंभ होती है, ऐसे समय में भी वो राग गाए बजाए जाते हैं। तो ऐसे समय में भी गाए बजाए वाले जो राग हैं वो भी मिलते हैं, तो यानी वो भी समय होता है। तो कहने का तात्पर्य कि हर राग का अपने गायन और वादन का समय होता है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण नियम जो है माना गया है। विद्यार्थियों को एक जिज्ञासा यहाँ पर भी होगी कि गाना जो हम जो भी हम गाने बजाने की बात करते हैं, विशेष तौर पर शास्त्रीय रागों की, तो वहाँ पर हम आ, ये कहते हैं कि ये राग प्रातः काल गाया जाता है, लेकिन जब हम उसको सीखते हैं तो दिन में दो बजे हमारी क्लास है तो हम दो बजे उसको सीख रहे तो क्या उसका रस कम हो गया, क्या उसकी प्रकृति चेंज हो गई, क्या उसके उसको हम फिर यदि वो गंभीर प्रकृति का है तो हम उसको कह सकते हैं कि चंचल हो गया। ये बात बिल्कुल आएगी, ये प्रश्न उठेगा विद्यार्थी के मन में। मैं यहाँ पर कहूँगी कि जब आप कोई चीज़ सीख रहे हैं या उसका रियाज कर रहे हैं तो एक अलग बात है, लेकिन जब उसका प्रस्तुतिकरण कर रहे हैं तो उस समय समय सिद्धांत जो है, जो राग का समय है, उस समय ही आप उसको प्रस्तुत करें, क्योंकि उस समय वो राग बहुत सुंदर तरीके से खिलकर आपके सामने आता है। तो उस समय उसका उसको प्रस्तुत करें। तो आपने अक्सर संगीतकारों को देखा होगा, गायकों को, वादकों को देखा होगा, यदि शाम की सभा है तो वो कल्याण से शुरू करते हैं या कल्याण के किसी प्रकार से शुरू करते हैं या पूरे धनाश्री से शुरू करते हैं, पूर्वी से शुरू करते हैं। वो उस समय भैरव नहीं गाते या बजाते या उस समय वृंदावनी सारंग को गाएंगे बजाएंगे नहीं, क्योंकि वो समय नहीं है। तो आप समझ जाइए कि जो समय के अनुसार राग को गाया बजाया जाता है वो भी एक नियम है। ऐसे हम यदि कहें कि जब हम कहीं किसी रिकॉर्डिंग के लिए जाते हैं तो वो उसका प्रसारण तो अगले दिन तीन बजे हो रहा है, लेकिन हमें रिकॉर्डिंग के लिए दस बजे कहा गया है, तो दस बजे क्या उसका आनंद कम हो जाएगा? ये भी प्रश्न विद्यार्थियों ने पूछा। अक्सर ये विद्यार्थी प्रश्न पूछते हैं कि जब हम यदि तीन बजे प्रसारण है और हमें दस बजे हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उसकी, तो क्या हमारे गायन या हमारे वादन में वो जो भाव उस समय पैदा होगा वो क्या कम होगा? इसका उत्तर देने का मैं ये प्रयास कर रही हूँ कि उस समय जो गायक या वादक उसको गाता बजाता है तो वो उसका एक उसकी कल्पना करता है कि वो तीन बजे के आसपास उसको गा बजा रहा है। ऐसा मेरा मानना है कि तीन वो उसको एक तरह से अपने समय, अपने इमेजिनेशन एक उसकी रखता है कि ये तीन बजे गाया बजाए जाने वाला राग है, तो उस समय की परिकल्पना करते हुए ही वो उसको बजाता है या उसका ध्यान उसके वादन में, उसके स्वरों में रहता है। तो ये दोनों चीज़ें कंबाइन होती हैं, तब वो एक सुंदर प्रस्तुति करता है। यहाँ पर उसका रियाज जो है, उसका अभ्यास जो है, ये बहुत मायने रखता है कि उसने कितना अभ्यास किया। और जो सुनने वाला, जो श्रोता है, वो जब तीन बजे उस प्रसारण को सुनता है तो उसे बहुत आनंद आता है, क्योंकि वो उस समय का ही राग है। तो राग को उसके उसके जो समय सिद्धांत के साथ ही राग को गाया बजाया जाना चाहिए, ये भी शास्त्र का एक नियम है, यानी रागदारी संगीत का एक अभिन्न अंग है। अब हम बात करते हैं राग के वादी और संवादी की। आप अक्सर जब राग को सीखते हैं तो आप कहते हैं इस राग का वादी ये है, इस राग का संवादी ये है। तो वादी और संवादी क्या है? वादी का मतलब एक ऐसा स्वर जो राग में बहुत महत्वपूर्ण हो, जो राग को एक प्रतिष्ठा प्रदान करे, जो राग में एक चमकते सितारे की तरह हो, उस पर बार बार न्यास हो रहा है, उसका प्रयोग ज़्यादा हो रहा है, आलाप के साथ, तान के साथ, बंदिशों में उस स्वर का बहुत अधिक उसका प्रयोग है, वो जो स्वर समुदाय है उसमें भी वो अधिक झलकता है, उसके बिना जो है वो राग अधूरा है। इतनी उसकी इम्पोर्टेंस है। जैसे कि किसी राजा की इम्पोर्टेंस होती है, आ, किसी राज्य के प्रशासन को चलाने में। या हम कहें कि एक कोई क्लास का मॉनिटर होता है, हम कहते हैं क्लास रिप्रेजेंटेटिव क्लास का मॉनिटर होता है, नहीं वो मुख्य है, उससे आप सारी उम्मीदें रखते हैं कि ये राग को ये क्लास को रिप्रेजेंट करेगा। तो राग को भी रिप्रेजेंट करने के लिए एक स्वर होता है जो राग में राजा की तरह सुशोभित होता है, जो राग में प्रमुख होता है, जो राग में बार बार प्रयोग होता है, अलग चमकता है, बार बार उस पर न्यास होता है, विभिन्न स्वर समुदायों को जो है उस पर उसमें उसका प्रयोग होता है, वो दूसरे स्वरों को भी हेल्प करता है। राग की पहचान या राग के जो को पकड़ है उसमें भी वो अक्सर दिखाई देता है। तो इस प्रकार से देखा जाए वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए उसको हम कहते हैं कि ये राग का वादी स्वर है। वैसे देखा जाए तो हर राग का वादी स्वर अलग अलग है, उस राग के अनुसार, उस राग के स्वरूप के अनुसार। किसी राग में ग वादी है, किसी में ध है, किसी में प है, किसी में म वादी है। तो इस प्रकार से वादी जो है स्वर सामने आता है। अब वादी के बाद आता है संवादी स्वर। समवादी यानी वादी के ही समान। अब वादी के समान कैसे हो सकता है? यदि वादी के और संवादी के बीच में एक बैलेंस होता है, वो बैलेंस जो है उसको जो है तभी वो राग बहुत सुंदर तरीके से उसका विस्तार किया जा सकता है। बैलेंस कैसे? जैसे कि एक एक ब्रिज बन रहा है, उस ब्रिज को बनाने के लिए दोनों तरफ से पिलर्स हैं और उसके ऊपर ब्रिज बन रहा है, तो ये वादी है तो ये संवादी है और उसके ऊपर जो है पूरा राग जो है उसका विस्तार हो रहा है। अब वादी और संवादी, ये जो वादी संवादी इसके बीच का जो ये दूरी है ये कितनी होगी? एक बैलेंस बनाने के लिए राग की, किसी भी राग में वादी का चौथा स्वर जो है या पांचवा स्वर जो है उसका संवादी होगा। दूसरा तीसरा स्वर संवादी नहीं हो सकता। यानी कि पुल बनना है तो उसमें यदि हम इस दूसरी दीवार को यहाँ पर दूसरे पिलर को इधर लेकर आए तो वो पुल नहीं बन पाएगा, उसके ऊपर ट्रैक नहीं बिछ पाएगा। तो इसीलिए हमने उसको उतने ही डिस्टेंस पे रखना है जितना कि मान्य है। तो यहाँ पर चौथा या पांचवा स्वर जो है वो वादी या संवादी है, वादी का संवादी होगा। यानी सा वादी है तो म संवादी हो सकता है या प संवादी हो सकता है, म वादी है तो सा संवादी हो सकता है, प वादी है तो सा संवादी हो सकता है, यानी उतना ही गैप। यदि गांधार ग वादी है तो संवादी क्या होगा? म प ध, यानी चौथा स्वर क्या हुआ? धैवत। उसके बाद पांचवा स्वर है नी, तो या तो धैवतवादी होगा या निषादवादी होगा।
और वादी संवादी बहुत आवश्यक है। जहाँ वादी को हमने राजा कहा, वहीं संवादी को हम मंत्री कह सकते हैं, प्रधानमंत्री कह सकते हैं उसको। और ये दोनों स्वर बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है राग के लिए। राग का जो चलन है, राग के विशिष्ट स्वर समुदाय जो हैं, वो इन दोनों स्वरों पर निहित होते हैं। तो संवादी वादी की तरह स्वाभाविक है कि न्यास का स्वर भी होगा, तभी तो वो संवाद कर रहा है। जब हमने कुछ कहा कि आपका नाम क्या है, अगले ने उत्तर दिया मेरा नाम अनीता है, तो यानी दोनों का बैलेंस बन रहा है, दोनों उत्तर और प्रश्न और उत्तर दोनों सामने नजर आ रहे हैं। तो ये बैलेंस होना जरूरी है वादी और संवादी के बीच में। ये तो मुख्य चीजें हैं जो कि राग में प्रयोग होते हैं। अब एक और चीज है जो मैं वादी और संवादी के साथ आपको बताना अनिवार्य समझती हूँ, वो है अनुवादी और विवादी। अनुवादी यानी राजा भी है, मंत्री भी है, तो प्रजा भी चाहिए जिस पर कि वो शासन करेंगे। तो यदि सा वादी है, प संवादी है, तो बाकी जो स्वर हैं रे ग म ध नि, ये प्रजा है, इसको हम अनुवादी कहते हैं। तो यानी राग में वादी और संवादी के अतिरिक्त जो अन्य स्वर प्रयोग होते हैं वो अनुवादी कहेंगे। अब एक बात आती है विवादी। विवादी यानी विवाद खड़ा करना, ऐसा जिसके आने से माहौल खराब हो जाए या जिसके यूज करने से राग खराब हो जाए, तो ऐसा स्वर विवादी स्वर विवाद उत्पन्न करता है, राग को बिगाड़ता है या राग को जो है वो अलग ही कहीं लेकर जाता है, उसके स्वरूप में बदलाव लेकर आता है। तो प्रश्न आपके आएगा कि विवादी की आवश्यकता ही क्या है। आपकी बात एकदम सही है, आपका प्रश्न आना बिल्कुल सही है कि विवाद क्यों, ऐसे स्वर का प्रयोग क्यों। अक्सर विवादी स्वर का प्रयोग नहीं होता अधिकतर, लेकिन कभी-कभी सौंदर्य को बढ़ाने के लिए विद्वान लोग या बड़े-बड़े संगीतकार, गायक, वादक जो हैं वो एक क्षण के लिए विवादी स्वर का प्रयोग करते हैं और फिर जो है मेन स्ट्रीम में आ जाते हैं। इसका मतलब है बहुत कम मात्रा में कभी-कभी अचानक से उसको छू कर एक कर्ण स्वर के रूप में या बिल्कुल उसकी छाया लगते हुए या उस स्वर को हल्का सा इस्तेमाल करके वो मेन राग पे आ जाते हैं, तो उस स्वर को कहते हैं विवादी स्वर। विवाद पैदा कर दिया। यदि हम उसको ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो राग ही बदल जाएगा। इसीलिए इतना इस्तेमाल उसको एक बैलेंस वे में कभी-कभी, और विद्यार्थियों को कोशिश करनी चाहिए कि उसको इस्तेमाल न करें क्योंकि एक एक रियाज के बाद जब उस पर कमांड हो जाता है आपकी रागदारी संगीत पर, तब इसका इस्तेमाल कभी-कभी किया जा सकता है। इसका उदाहरण, यदि हमने खीर बनाई, उसमें हमने चीनी की जगह नमक डाल दी तो खीर बिगड़ जाएगी। इसी प्रकार से विवादी स्वर को जब हम राग में प्रयोग करेंगे तो राग बिगड़ सकता है, लेकिन कभी-कभी सौंदर्य के लिए इसका इस्तेमाल बहुत कम, बहुत ही कम जो है, क्षणिक जो है इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो ये रागदारी संगीत जो है, इसी की हम आगे आपको और विस्तार से समझाएंगे। आज के व्याख्यान को हम यहीं पर संपन्न करते हैं। नमस्कार।